इसको एक इमेज बना रहा है, इसके थ्रू ये अर्निंग कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर देखो दो टर्म्स लिखी हुई है मैंने, सोशल मीडिया मैनेजमेंट और सोशल मीडिया मार्केटिंग। तो इस चीज़ में कंफ्यूज मत होना, उनकी सक्सेस स्टोरीज़ की पोस्टें बनानी पड़ती हैं। तो ये देखो गाइस, ये कैंपेन मैंने चलाई थी जिसके बाद मुझे इस प्रोडक्शन कंपनी के लिए काम करने का मौका मिला। तो आप देख सकते हो ये सॉन्ग था, यहाँ पर इंप्रेशन दिखा रहा है। यहाँ पर आपको सारे प्रीमियम कोर्सेज एकदम फ्री में देखने को मिलेंगे। तो फेसबुक एड्स मास्टरी कोर्स, और ये लेटेस्ट है 2022 का। ये आपको एक दिन में ओनली एक पार्टी डाउनलोड करने को बोलेगा। बट इसकी ट्रिक क्या है, my name is Firozpal, I create Y T thumbnails for my clients. Two fifty rupees ये ले रहा है एक थंबनेल के। इसमें आपको बड़ी बड़ी दुकानों को टारगेट करना है। Need SEO expert, DM ASAP.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Satinder Singh. तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको freelancing का एक प्रॉपर Roadmap बताने वाला हूं कि कैसे अगर आप एक बिगिनर हो, आपके पास कोई भी इनकम का सोर्स नहीं है, तो इस वीडियो में मैं आपको उसका ही एक प्रॉपर Roadmap बताने वाला हूं। ये वीडियो जो यूट्यूब पर बाकी वीडियोस है उनसे बिल्कुल ही अलग होने वाली है। इसमें मैं आपको ये बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा कि इस फील्ड में जाओ या इस फील्ड में जाओ इसमें ज़्यादा प्रॉफिट होता है, बल्कि फील्ड और स्किल आपको खुद ही चूज करनी पड़ेगी। अगर मैं आपको बोल दूं कि आप यूट्यूबर बन जाओ, यूट्यूब में बहुत पैसा है, जबकि आपका इंटरेस्ट ही ब्लॉगिंग में है, तब मेरे बोलने पर अगर आप यूट्यूब में भी चले जाते हो बट वहां पर आप सक्सेसफुल नहीं होंगे। तो इसीलिए इस वीडियो में मैंने सारी चीजें एज एन बिगिनर के प्रोस्पेक्टिव से ही बताई हुई है, ताकि बिगिनर्स को किसी भी चीज में किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम ना आए। और साथ ही साथ बहुत से लोग ये भी बोल रहे थे कि मैं किस चीज़ों की freelancing करता हूँ, तो इस वीडियो में मैं आपको उसकी भी प्रॉपर नॉलेज दूंगा कि मैं कौन सी चीज़ों को एज एन freelancer करता हूँ और उसके बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत बताऊंगा भी। साथ ही जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि बिगिनर्स के पास कोई भी बजट वगैरह नहीं होता कोई न्यू स्किल सीखने के लिए या किसी कोर्स को बाय करने के लिए, तो इसमें मैं आपको उसका भी एक प्रॉपर सोल्यूशन बताने वाला हूँ। इसमें मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जिसमें से आप प्रीमियम कोर्सेज जो कि थाउजेंड या पंद्रह सौ डॉलर तक के होते हैं उनको एकदम फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। ये थोड़ा ट्रिकी काम है, इसलिए इस वीडियो को प्रॉपर एंड तक देखना ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ लग जाए कि कैसे आपको प्रीमियम कोर्सेज को एकदम फ्री में डाउनलोड करना है। और मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि जो भी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी वो आपको पूरी यूट्यूब पर और कोई भी नहीं बताएगा। मैंने सारी चीजें आपको फुल क्लैरिटी के साथ और ट्रांसपेरेंट होकर बताई हुई है, तो इस वीडियो को एंड तक देखना, आपको भी किसी भी चीज में किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको फिर भी किसी चीज में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके डीएम कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको सीधा ही अपने डेस्कटॉप पर ले चलता हूँ।
तो गाइज़ वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पर कर दीजिए ताकि आप ऐसी ही कोई आने वाली वैल्यूएबल वीडियो मिस ना कर दें। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर रेगुलर कंटेंट डालता हूँ regarding to affiliate marketing and make money online. मेरे चैनल से आपको फुल प्रैक्टिकल नॉलेज ही देखने को मिलेगी। मैंने कुछ भी आपको वर्बली नहीं बताया, ओनली वही चीज़ें बताई हैं जिन्होंने मेरे लिए और मेरे बहुत से स्टूडेंट्स के लिए वर्क किया है। और अगर आपको वीडियोस को देखने के बाद भी किसी चीज़ में किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है जहाँ आपको मेरे से पर्सनल कोचिंग चाहिए, तो उसके रिगार्डिंग आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके डीएम कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और प्लीज़ कोई भी हाई या हेलो का मैसेज मत करना। मैं बार बार हर वीडियो में बोलता हूँ कि हाई या हेलो का मैसेज मत करना, मैं उसको रिप्लाई नहीं दूंगा, बट आप लोग फिर भी नहीं हटते। मुझे डेली के 20 प्लस मैसेज हाई और हेलो के ही आते हैं। तो जो भी मेरे भाई हाई या हेलो का मैसेज कर रहे हैं वो मत करना हाई या हेलो का मैसेज, मैं उनको रिप्लाई नहीं दूंगा। आप डायरेक्टली अपनी क्वेरी पूछना, तभी आपको रिप्लाई मिलेगा। हाई या हेलो वालों को मैं रिप्लाई नहीं दूंगा। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको दिखाता हूं कि इस वीडियो में मैं कौन-कौन सी चीज़ें कवर करने वाला हूं। तो इस वीडियो में मैं आपको एक प्रॉपर Roadmap बताने वाला हूं कि कैसे आपको freelancer बनना है और कैसे मंथली फिफ्टी थाउजेंड या उससे भी ज़्यादा रुपीज़ कमाने हैं। बहुत से लोगों को ये लग रहा होगा कि फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ पॉसिबल नहीं है एज एन freelancer. तो मैं खुद फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा अर्न करता हूँ पर मंथ। मैं आपको एग्जैक्ट अमाउंट नहीं बताऊँगा, बट मैं फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा अर्न करता हूँ। और सारे जो भी मेरे क्लाइंट्स हैं वो सारे मेरे लोकल क्लाइंट्स ही हैं। मैं कोई भी इंटरनेशनल क्लाइंट्स के लिए काम नहीं कर रहा हूँ। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि अगर आपके पास कोई स्किल है उसको आप अच्छे से मोनेटाइज कर सकते हो अपने लोकल एरिया में भी। बस शर्त ये है कि आप जिस भी काम के लिए अप्रोच करो उसमें आप हंड्रेड परसेंट परफेक्ट होने चाहिए। और आप हंड्रेड परसेंट परफेक्ट तभी होगे जब आपने उस चीज़ को बार बार ट्राई किया होगा। तो इसमें मैं आपको एग्जैक्ट Roadmap बताने वाला हूँ इसका कि कैसे आप लोग एक freelancer बन सकते हो। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन बताऊंगा कि freelancing होती क्या है, अर्निंग पोटेंशियल क्या है एज एन freelancer. अगर आप जॉब छोड़कर freelancing में आना चाहते हो तो आप मंथली कितना कमा सकते हो, वो सब कुछ इसमें बताऊंगा। Then second module में मैं आपको बताऊंगा कि मैं कौन-कौन सी चीज़ें करता हूँ एज एन freelancer, और इनमें से थोड़ी बहुत की मैं आपको एग्जाम्पल्स भी दे दूंगा। Because बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको डाउट होता है कि मैं बस बताता हूँ, मैं कुछ भी करता नहीं हूँ। तो आपको इस वीडियो में सबका प्रूफ मिलेगा जो जो मैं करता हूँ, जहाँ जो भी मैंने अभी तक किया है। जैसे मैं बेसिकली चार से पाँच काम ही करता हूँ एज एन freelancer. जैसे एक है सोशल मीडिया मार्केटिंग और एक है सोशल मीडिया मैनेजमेंट। तो ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, इनको एक ही कैटेगरी में मत लेना, इन दोनों में बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट काम होता है। वो सब कुछ मैं आपको आगे वीडियो में ब्रीफ करूँगा। Then मैं सॉन्ग्स की प्रमोशन करता हूँ, जो सॉन्ग्स पर वीडियो एड्स चलती है यूट्यूब पर उनको भी मैं प्रमोट करता हूँ, वाई टी चैनल्स भी प्रमोट करता हूँ और वीडियो एडिटिंग भी करता हूँ। तो एक वीडियो एडिटिंग और एक फ़ोटो एडिटिंग, ये स्किल तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू और आने वाले टाइम में मस्ट है, ये तो आपको आनी ही चाहिए। अगर आपको ये भी नहीं आती तब आप freelancing के बारे में भूल ही जाओ, because अभी क्या हो रहा है कि सब कुछ डिजिटलाइज हो रहा है, लोग यूट्यूब पर ज़्यादा आ रहे हैं, इंस्टाग्राम पर रील्स बहुत ज़्यादा बन रही हैं और भी लोग वीडियो प्लेटफॉर्म पर बहुत ज़्यादा शिफ्ट हो रहे हैं। तो उस वजह से ये दोनों चीज़ें तो मस्ट है, ये तो आपको आनी ही चाहिए। अगर आपको डिजिटली कुछ भी करना है, चाहे आपको ऑनलाइन पैसे भी अर्न करने हैं, तब भी आपको ये दोनों स्किल्स आनी ही चाहिए। देन उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको freelancer बनना है, उसका प्रॉपर Roadmap दूंगा। बाकी लोगों की तरह मैं आपको कुछ भी नहीं बताऊंगा कि ये करो ये करो, इसमें ज़्यादा पैसा है। इसको मैं आपको एक कम्प्लीटली डिफरेंट वे से बताऊंगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ लगे कि कैसे सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप करनी है। उसके बाद मैं आपको एक दो ऐसी साइट्स के बारे में बताऊंगा, यहाँ पर आप बड़े-बड़े प्रीमियम कोर्सेज आप एकदम फ्री में असेस कर सकते हो, उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वो सब कुछ मैं आपको करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप कोई भी वैल्यूएबल स्टेप मिस ना कर दे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जब आपने ये स्किल्स सीख ली, उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट कर लिया, तब आपको क्लाइंट्स कहाँ से फाइंड करने हैं, उसका भी मैं आपको एक प्रॉपर सोल्यूशन बताऊंगा। देन लास्ट में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वरना आप कोई वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिस कर दोगे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आती है बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि freelancing एग्जैक्टली होती क्या है। तो freelancing का मतलब है कि फ्रीली किसी भी काम को करना। जैसे जॉब में होता है कि आपको पर्टिकुलरली आठ या दस घंटे डेली के देने ही पड़ते हैं, नाइन टू फाइव या नाइन टू एट जितने भी होते हैं वो आपको देने ही पड़ते हैं। जबकि freelancing में ऐसा कुछ भी नहीं होता। यहाँ पर जब आपका मन करता है तब आप डेली काम कर सकते हो, और ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको डेली के आठ या दस घंटे देने ही देने हैं। आप चाहो तो डेली का एक, एक घंटा दे सकते हो, दो घंटे दे सकते हो। तो ये होती है freelancing. इसमें कुछ भी ऐसा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस आपके पास एक स्किल होनी चाहिए और उसको मोनेटाइज करने का तरीका आपके पास होना चाहिए कि कैसे आपको अपनी स्किल को मोनेटाइज करके मनी अर्न करती है। इससे आपकी वेल्थ भी जनरेट होती है और आपका टाइम भी बहुत बचता है। तो ये होती है सिंपल वर्ड्स में freelancing की डेफिनेशन। देन अब मैं आपको बताता हूँ कि as an freelancer earning potential कौन सा है। तो उसके लिए मैं आपको एक साइट पर ले चलता हूँ जिसका नाम है फाइवर। तो ये देखो, मैंने सिंपली सर्च किया इंस्टाग्राम पोस्ट। तो इसमें क्या होता है कि जो भी आप इंस्टाग्राम पर पोस्ट देखते हो, जैसे देखो ये वाली पोस्ट ही है, जैसे देखो ये है सिंपली जो मोटिवेशन वाले कोट्स होते हैं, ऊपर इसने किसी की इमेज लगा दी और नीचे टेक्स्ट लिख दिया। ये देखो यहाँ पर इसने बहुत सी इमेजेस बनाई हुई है। तो ये एक नॉर्मल वर्क है। अगर आपको फ़ोटो एडिटिंग का एफ भी पता है तब आप इसको ईजिली अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हो। इसमें वो कुछ डिफरेंट नहीं कर रहा, बस यहाँ पर फ़ॉन्ट लगा रहा है और इमेजेस लगाकर इसको एक इमेज बना रहा है, इसके थ्रू ये अर्निंग कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक पोस्ट का यहाँ पर देखो फोर हंड्रेड रुपीज़ चार्ज कर रहा है। जैसे ये है, यहाँ पर देखो फेसबुक इंस्टाग्राम कवर फोटोज़ और बैनर्स का ये यहाँ पर बारह सौ रुपीज़ चार्ज कर रहा है एक बार का। अगर किसी को इसका काम अच्छा लगता है देन वो बार बार इसको कंटेक्ट कर सकता है।
आगे जब आप इसके प्रोफाइल में जाओगे तब इसके चार्जेस कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग बढ़ते जाएंगे। जैसे देखो तो देखो ये बेसिक प्लान है, बेसिक प्लान ये बारह सौ में सेल कर रहा है, ये स्टैंडर्ड है, ये स्टैंडर्ड प्लान ये अट्ठाईस सौ में सेंड कर रहा है। Then जो प्रीमियम प्लान है वो ये सात हज़ार में सेल कर रहा है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि लोग कितनी ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं। ये तो मैंने आपको एक वेबसाइट का बताया है, बट बहुत से लोग ऐसे भी है जो किसी भी वेबसाइट पर वर्क नहीं करते, उनके पास लोकल लेवल पर या डोमेस्टिक लेवल पर क्लाइंट्स है, वो उनके थ्रू ही मनी अर्न कर रहे हैं। तो ऐसी साइट्स का क्या होता है कि ये आपके ऑर्डर में से पाँच से दस परसेंट तक काटते हैं। मतलब कि अगर आपने पाँच सौ रुपीज़ पर पोस्ट का रखा होगा तब ये उसमें से फिफ्टी या हंड्रेड रुपीज़ अपने चार्जेस काटेंगे। तो इसलिए मुझे तो ये पसंद नहीं है कि किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट के थ्रू freelancing करनी। तो इसलिए मैं किसी भी freelancing साइट पर नहीं हूँ। जो मेरे पास क्लाइंट्स है वो मेरे जेन्युइन क्लाइंट्स है, वो मेरे पास आगे से आगे बंदे लाते रहते हैं। तो मुझे ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है ऐसी साइट्स पर जाने की। Then I hope अब आपको समझ लग गई होगी कि लोग कितनी अर्निंग करते हैं यहाँ से। Then अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट मॉड्यूल की तरफ। तो हमारा जो नेक्स्ट मॉड्यूल है वो है what should I do as an freelancer, मतलब कि मैं क्या करता हूँ एज एन freelancer. तो सबसे पहला जो काम है वो मैं करता हूँ सोशल मीडिया मैनेजमेंट का। तो यहाँ पर देखो दो टर्म्स लिखी हुई है मैंने, सोशल मीडिया मैनेजमेंट और सोशल मीडिया मार्केटिंग। तो इस चीज़ में कंफ्यूज मत होना। जो सोशल मीडिया मैनेजमेंट होता है वो होता है कि किसी क्लाइंट का, चाहे वो यूट्यूब चैनल हो, चाहे इंस्टाग्राम पेज हो, चाहे फेसबुक का पेज हो, या लिंक्डइन का पेज हो, या और भी किसी प्लेटफॉर्म पर पेज हो, वो सारी चीज़ें मैं मैनेज करता हूँ। उसको हम बोलते हैं सोशल मीडिया मैनेजमेंट। इसमें बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड होता है। जैसे अगर आप किसी का यूट्यूब चैनल हैंडल कर रहे हो तो उसमें होता है कि आपको रेगुलरली बेसिक पर वीडियोस डालनी होती है। वो सारा कंटेंट वो बंदा आपको देगा जिसका आप यूट्यूब हैंडल कर रहे हो। आपको उसमें थंबनेल्स बनाने होंगे, उसमें प्रॉपर टैग्स लगाने होंगे और उसका राइट वे से प्रमोशन करना होगा। इसको हम बोलते हैं सोशल मीडिया मैनेजमेंट। Then आती है सोशल मीडिया मार्केटिंग। इसमें होता है कि लोगों की प्रोफाइल्स को ग्रो करवाना। इसमें आपके हाथ में ये बिल्कुल भी नहीं होता कि कौन सी पोस्ट आपको डालनी है, वो सारा क्लाइंट के ऊपर डिपेंड होता है। उसको जो भी पोस्ट अच्छी लगे वो डाल सकता है। आपका काम होता है उस पोस्ट या उस वीडियो को प्रमोट करना ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स तक पहुंचे और उनके बिजनेस को प्रॉफिट जनरेट हो। जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए बताता हूँ, मैं आपको एग्जैक्टली नहीं दिखाऊंगा कि मैं कौन से क्लाइंट का कर रहा हूँ, मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखाता हूँ। तो जैसे देखो, जैसे ये एक प्रोफाइल है, इसका नाम है ब्रॉडवे वीज़ा। ये ब्रॉडवे इमिग्रेशन वालों की प्रोफाइल है। जैसे आप देख सकते हो ये इनकी ऑफिशियल प्रोफाइल है। यहाँ पर देखो उन्होंने यूट्यूब चैनल का भी लिंक दिया हुआ है। तो जो सोशल मीडिया मैनेजमेंट होती है, जैसे यहाँ पर है जो सोशल मीडिया मैनेजमेंट होती है, इसमें होता है कि आपको पर्टिकुलरली ऐसी पोस्टें बनानी पड़ती है, जैसे देखो उनकी सक्सेस स्टोरीज़ की पोस्टें बनानी पड़ती हैं, ऐसे डेमोग्राफी की पोस्टें बनानी पड़ती है, ये भी सक्सेस स्टोरी की पोस्ट है, ये बनानी पड़ती है। उनको पोस्ट करना पड़ता है इनके different different social media channels पर। ऐसे ही जैसे इनका यूट्यूब चैनल भी है तो यूट्यूब चैनल को भी आपको देखना पड़ेगा। तो इसमें काम बहुत ज़्यादा होता है।
ये देखने में कम लग रहा है बट काम बहुत ज़्यादा होता है, काम इसमें ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। खासकर जो इमिग्रेशन वाले क्लाइंट्स होते हैं उनके पास तो काम ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। बिकॉज मैं पंजाब से हूँ तो जो लोग भी पंजाब से हैं वो मेरी बात से रिलेट कर पा रहे होंगे, सभी को बाहर ही जाना है आजकल, तो उस वजह से इन इमिग्रेशन वालों के पास काम कभी ख़त्म नहीं होता। तो ऐसे ही दो से तीन इमिग्रेशन वालों का मैं सोशल मीडिया सारा हैंडल करता हूँ और उनकी मार्केटिंग भी करता हूँ। तो उनका मैं नाम वगैरह तो आपको नहीं बताऊँगा, ये जस्ट मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ कि इसमें क्या होता है सोशल मीडिया मैनेजमेंट में। और जो जहाँ पर देखो सोशल मीडिया मार्केटिंग है, उसमें होता है कि जैसे ये पोस्ट डाली मैंने, इसकी मैंने प्रमोशन कर दी, जैसे ये इनकी पेज, इनका पेज है, इनके पेज की मैंने ऐड चला दी, इनके पेज को ज़्यादा से ज़्यादा टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंचा दिया, तो उसको हम सोशल मीडिया मार्केटिंग बोलते हैं। जैसे यूट्यूब का चैनल है इनका, इनकी किसी वीडियो पर मैंने ऐड चला दी और उनकी वीडियो पोटेंशियल कस्टमर तक पहुंच गई, तो इसको हम बोलते हैं सोशल मीडिया मार्केटिंग। तो इस चीज़ में बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। तो आई होप अब आपको अच्छे से समझ लग गया होगा कि सोशल मीडिया मैनेजमेंट और सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या होती है, ये दोनों चीज़ें ही मैं करता हूँ। देन उसके बाद आती है सॉन्ग्स प्रमोशन। तो सॉन्ग्स प्रमोशन का जैसे मैंने आपको इसके एग्जाम्पल के थ्रू बताया है, जैसे इनका यूट्यूब चैनल है तो उनकी वीडियोज़ पर जो एड चलती हैं उसको हम प्रमोशन बोलते हैं, वीडियो प्रमोशन बोलते हैं। तो बहुत से सॉन्ग्स प्रमोशन भी मैं करता हूँ। मेरे पास दो से तीन म्यूजिक लेबल ऐसे हैं जिनके मैं रेगुलरली बेसिक पर मंथली चार से पाँच सॉन्ग्स प्रमोट करता हूँ। तो इसके भी मैं आपको ब्रीफ एग्जांपल दे देता हूँ। एक मैं आपको सबसे पहली कैंपेन दिखाता हूँ जिससे मैंने उस कंपनी के लिए काम करना स्टार्ट किया था। इसकी भी मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ गूगल एड्स में जाकर। तो ये देखो गाइस, ये कैंपेन मैंने चलाई थी जिसके बाद मुझे इस प्रोडक्शन कंपनी के लिए काम करने का मौका मिला और इसमें मैंने सारे पैसे अपनी तरफ से लगाए थे। उनको बेसिकली एक बंदा चाहिए था उनकी वीडियोस को प्रमोट करने के लिए, जो उनके पास पहले बंदा था वो पैसे बहुत ज़्यादा चार्ज करता था। तो मैंने उनको अप्रोच की, तो मैंने उनको यही बोला कि आप पहले काम देखना, अगर आपको ठीक लगे तब हम फर्दर आगे काम करेंगे, अदरवाइज़ नहीं ठीक लगेगा तो कोई बात नहीं है। तो ये मैंने उनकी सॉन्ग प्रमोशन फ्री में की थी। यहाँ पर मैंने ऑलमोस्ट, मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर देखो मैंने ऑलमोस्ट टू के मतलब कि टू थाउजेंड रुपीज़ स्पेंड किए थे। ये सारे मैंने अपनी तरफ से ही किए थे, उनसे मैंने एक भी पैसा नहीं लिया था बिकॉज ये मेरा टेस्ट रन था। इसके बाद ही डिसाइड होना था कि मैं उनकी प्रोडक्शन कंपनी के साथ काम करूँगा कि नहीं करूँगा। टू थाउजेंड में मैंने देखो टेन पॉइंट सिक्स के व्यूज़ निकाले थे और मेरी जो एवरेज सी पी वी गई थी वो गई थी ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी ट्वेंटी पैसे की, मतलब कि एक रुपीज़ में मुझे पाँच व्यूज़ आ रहे थे। तो आप देख सकते हो ये सॉन्ग था जहाँ पर इंप्रेशन दिखा रहा है, टोटल ट्वेंटी सेवन थाउजेंड इंप्रेशन गए थे और कॉस्ट जो मेरी गई थी वो ऑलमोस्ट इक्कीस सौ रुपीज़ तक गई थी और एवरेज सी पी वी देखो इतनी गई थी। और ये सारा दिखा रहा है कि कहाँ कहाँ पर ऐड चली थी, और ये एरिया दिखा रहा है कि कौन से एरिया को मैंने टारगेट किया था।
ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिखा रहा है। तो मेरी इस एक कैंपेन से उनको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिले थे। अब मैं आपको एग्जैक्ट अमाउंट नहीं बताऊंगा कि मेरी कितने में डील हुई थी और कितने टाइम का कॉन्ट्रैक्ट है, बट अगर आपको freelancing में आगे बढ़ना है, आपको काम चाहिए बड़ी बड़ी कंपनी से, तो आपको अपनी तरफ से भी कुछ ना कुछ स्पेंड करना पड़ेगा। ये बिल्कुल नहीं है कि आपको फ्री में काम मिलेगा। ये मैंने इसलिए रिस्क लिया because मुझे पता था मुझे सब कुछ आता है और मैं इसको अच्छे से हैंडल कर लूँगा, तो इसी वजह से मैंने ये रिस्क लिया और मुझे उसका रिवॉर्ड अभी तक मिल रहा है। इतना ज़्यादा काम नहीं होता इसमें, एक बार ऐड चलाकर छोड़ देनी होती है, बस उनको व्यूज़ से मतलब होता है। इसमें भी प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा है। अगर आप गूगल एड्स को भी अच्छे से चलाना सीख लेते हो तब आपको इसमें भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि जिस भी चीज़ में जाना है आपको अच्छे से सीखिए, पहले उसको खुद से थोड़ी इन्वेस्टमेंट कीजिए, तभी आपको लॉन्ग टर्म में उसके फ़ायदे देखने को मिलेंगे। इसको प्लीज़ इस वे में मत लेना कि आपको भी पहले पैसे स्पेंड करने पड़ेंगे तभी आपको काम मिलेगा। ये जस्ट इटली की प्रोडक्शन कंपनी थी तो इसलिए मैंने थोड़ा रिस्क लिया और मुझे उसका रिवॉर्ड मिला। बट आप ऐसा कुछ भी मत करना, आप फ्री में काम जरूर करना बट अपनी तरफ से कोई भी पैसा मत लगाना। तो I hope अब आपको समझ लग गया होगा कि सॉन्ग प्रमोशन में क्या होता है बेसिकली। देन आगे मूव करते हैं। देन आ जाती है वाई टी चैनल्स प्रमोशन। तो वाई टी चैनल्स प्रमोशन भी सेम ही है, जैसे यहाँ पर सॉन्ग प्रमोशन है, यहाँ पर जैसे देखो ये स्किप ऐड का कॉल टू एक्शन आ रहा है, आप नीचे बटन दे सकते हो कि सब्सक्राइब टू our channel, तो उससे चैनल सब्सक्राइब की भी ऐड लग जाती है, उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, ये सारी सेम चीज़ें ही हैं। देन मेन चीज़ आती है मेरी वीडियो एडिटिंग। तो ये तो मस्ट थिंग है, ये तो सभी को आनी ही चाहिए अगर आप 2022 में डिजिटलाइज मनी अर्न करना चाहते हो। एक है वीडियो एडिटिंग और एक है फ़ोटो एडिटिंग। फ़ोटो एडिटिंग के लिए फ़ोटोशॉप हो गया, कैनवा हो गया, ये सारी चीज़ें आपको आती होनी चा-, आती होनी चाहिए। बिकॉज़ अभी क्या है कि अगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग भी करते हो तब वहाँ पर भी रील्स डलती है, तो रील्स भी बेसिकली वीडियोज़ ही होती है, आपको उसको एडिट करना पड़ता है। तो ये one of the must thing है, ये तो आपको आती ही होनी चाहिए, वीडियो एडिटिंग और फोटो एडिटिंग। इसके आपको आगे चलकर बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे। अगर आपको यूट्यूबर बनना है तब भी आपको वीडियो एडिटिंग आनी चाहिए। तो ये मेन पाँच से छः चीज़ें हैं जो मैं करता हूँ एज एन freelancer. तो आई होप अब आपको इन सभी चीज़ों में कोई भी डाउट नहीं रहा होगा कि मैं क्या-क्या करता हूँ और कैसे करता हूँ। देन अभी चलते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल पर। तो नेक्स्ट मॉड्यूल है कि आपको कैसे freelancer बनना है। तो मैं आपको एक सिंपल सी बात बता देता हूँ। आपने बहुत से लोगों की वीडियोस देखी होगी, आपने बहुत से लोगों की वीडियोस देखी होगी कि मैंने हाईली प्रॉफिटेबल स्किल्स आप लोगों के लिए निकाल दी है, आप ये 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 करो तो आप इतना अर्न करने लग जाओगे। ऐसा कुछ भी नहीं है, हर एक का इंटरेस्ट अलग-अलग चीज़ों में होता है। जैसे मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट है इंस्टाग्राम पेजेस को ग्रो करवाने में, उससे उसके रिलेटेड आपको मेरे चैनल पर अनलिमिटेड कंटेंट मिल जाएगा।
वो भी एकदम डिटेल्ड में मैंने आपको बताया हुआ है कि कैसे चीज़ें वर्क करती हैं, कैसे आपको हैशटैग्स के थ्रू अपनी पोस्ट को प्रमोट करना है, कैसे एक आइडियल प्रोफाइल बनानी है, उन सार उन सारी वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आप, आपको कौन सी फील्ड में जाना है। हो सकता है कि आप ब्लॉग राइटिंग में अच्छे हो और आपका इंटरेस्ट भी हो इधर, तो अगर मैं आपको बोलूँ कि उसमें इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है, आप यूट्यूब में जाओ वीडियोज़ बनाओ, जबकि आप वीडियोज़ बनाने में इंटरेस्टेड ही नहीं हो, तब आप उस चीज़ में कभी सक्सेसफुल नहीं होंगे। तो ये आपको खुद से डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको किस चीज़ में इंटरेस्ट है और आप किस चीज़ में जाना चाहते हो। वैसे तो अनलिमिटेड ऑप्शंस निकल आती है, सोशल मीडिया मैनेजमेंट आ जाती है, सोशल मीडिया मार्केटिंग आ जाती है, फेसबुक एड्स आ जाती है, गूगल एड्स आ जाती है, वीडियो एडिटिंग आ जाती है, वॉइस ओवर आ जाता है, लोगों के लिए थंबनेल बनाना आ जाता है, सोशल मीडिया पर पोस्ट डिज़ाइन करना आ जाता है। अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़ है अगर आपको freelancer बनना है। बट ये टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी फील्ड में जाना है। मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि आप सोशल मीडिया मार्केटिंग में जाओ, इसमें ज़्यादा पैसे मिलते हैं। ये टोटली आपके माइंडसेट पर डिपेंड करता है आपको कहाँ पर जाना है और आपका इंटरेस्ट किस में है। हो सकता है आपका इंटरेस्ट वीडियो एडिटिंग में हो बट आपके पास पैसे ना हो उसके लिए सी, उसको सीखने के लिए। तो वो सब कुछ मैं आपको आगे बताऊंगा कि कहाँ से आपको प्रीमियम कोर्सेज एकदम फ्री में लेने हैं और वो लाइफ टाइम के लिए फ्री ही रहेंगे। आपको बस डाउनलोड करना है उनको अपने पीसी वगैरह में। तो I hope अब आपको समझ लग गया होगा कि आपको freelancer कैसे बनना है। सबसे पहले आपको स्किल सीखनी है एक, वो स्किल कोई भी हो सकती है, वो टोटली आप पर डिपेंड करता है। तो वो स्किल सीखनी कैसे है तो उसका बारे में अब मैं आपको बताता हूँ कि फ्री कोर्सेज आपको कहाँ से लेने हैं। तो उसकी एक बेस्ट एग्जांपल है कोर्स अपलोड करके एक वेबसाइट है। तो ये देखो, ये वेबसाइट है कोर्स अपलोड डॉट नेट करके। यहाँ पर आपको सारे प्रीमियम कोर्सेज एकदम फ्री में देखने को मिलेंगे। बट इसमें भी कोर्सेज को डाउनलोड करने की एक ट्रिक है, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे देखो ये सारे कोर्सेज है, अगर आपको म्यूजिक में जाना है, कैटेगरी बता दी, IT developer, ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपको मान लीजिए affiliate marketing ही करनी है तो उससे रिलेटेड भी बहुत से कोर्सेज है। जैसे देखो कोर्सेज पर आए, फोटोग्राफी की है, ऑडियो एंड म्यूजिक है, डॉज है, बिजनेस इंटेलिजेंट है, किसी को ट्रेडिंग वगैरह में जाना है, कोई स्टार्टअप अपना स्टार्ट करना है, उसके रिलेटेड भी प्रीमियम कोर्सेज मिल जाएंगे। डाटा साइंस है, थ्री डी एंड एनिमेशन है, डाइटिंग है, किसी को हेल्थ एंड फिटनेस में जाना है तो उसके भी डाइटिंग के भी अलग से कोर्सेज बने हुए हैं। हार्डवेयर के कोर्सेज है, ब्यूटी एंड मेकअप के कोर्सेज है। अगर किसी को फैशन इंडस्ट्री में जाना है, उसका ब्यूटिशियन की तरफ ज़्यादा इंटरेस्ट है तो उसके भी कोर्सेज आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। सर्च इंजन है, एसईओ वगैरह का है, मेमोरी एंड स्टडी स्किल है, लैंग्वेज है, किसी को स्पेनिश सीखनी है, किसी को फ्रेंच सीखनी है, उससे रिलेटेड भी आपको यहाँ पर फ्री कोर्सेज मिलेंगे। इंजीनियरिंग है, साइंस है, टेस्ट प्रेप है, self care, email marketing, video and mobile marketing, इसमें बेसिकली यूट्यूब एड्स का आ जाता है, फेसबुक वीडियो एड्स का आ जाता है।
ये सारी चीज़ें आपको इस एक वेबसाइट पर मिल जाएंगी। तो मान लीजिए आपको जाना है ग्राफिक डिज़ाइनिंग में, आपको फोटो एडिटिंग करनी है, तो सिंपली यहाँ पर ग्राफिक डिज़ाइनिंग के भी बहुत से कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। तो ये देखो यहाँ पर ग्राफिक डिज़ाइनिंग के कोर्सेज सारे निकल आए, how to sketch and draw cartoons. तो देखो आफ्टर इफेक्ट्स के भी निकल आए हैं यहाँ पर, fire and aura effects in After Effects. तो यहाँ पर आप सब कुछ एकदम फ्री में सीख सकते हो, उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है। Adobe XD for beginners. तो अगर आपको मान लीजिए मार्केटिंग में जाना है, जैसे फेसबुक एड्स हो गया या गूगल एड्स हो गया, तो यहाँ पर देखो मार्केटिंग की ऑप्शन है, सिंपली यहाँ पर टैप करना, तो मार्केटिंग के जो सारे कोर्सेज है वो यहाँ पर आ जाएंगे। देखो फेसबुक एड्स मास्टरी कोर्स, और ये लेटेस्ट है 2022 का। Instagram marketing master class, learn how to grow an impressive community on Instagram and monetize it. यहाँ पर देखो वेबिनार्स का भी बता रहा है कि कैसे वेबिनार्स आपको बनाने हैं। यहाँ पर देखो शॉर्ट्स का बता रहा है, how to grow your YouTube channel with shorts. तो यहाँ से आप लेटेस्ट कोर्सेज डाउनलोड कर सकते हो, वो भी एकदम फ्री में, आपको उस चीज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। देखो सोशल मीडिया मार्केटिंग एजेंसी कैसे शुरू करनी है, Instagram business master class, unlimited Facebook ads, copy writing अगर किसी को करनी है तो उसका हेडलाइन मास्टर क्लास, तो उसकी भी यहाँ पर कोर्सेज है। तो कंटेंट यहाँ पर आपको अनलिमिटेड मिल जाएगा, आपको उस चीज़ में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे मैं आपको ये दिखाता हूँ आपको कैसे डाउनलोड करना है, सिंपली यहाँ पर टैप करना, तो ये पूरा इसका इंटरफेस कुछ निकल आएगा ऐसे। देखो इसमें आप क्या क्या लर्न करोगे वो बता दिया, तो रिक्वायरमेंट्स बता दी कि कोई भी बिगिनर कर सकता है जिसको फेसबुक एड्स का एक्सपीरियंस ही नहीं है। तो यहाँ पर देखो ये मेन चीज़ है, अब आपको इसको डाउनलोड कैसे करना है, तो देखो इसके तीन पार्ट्स है, एक है two point nine three G B का, सेकंड भी two point nine three G B का है, और एक है one point zero four G B का। तो इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली पहले आपको फर्स्ट पार्ट को डाउनलोड करना पड़ेगा, वो सारा मैं आपको बताता हूँ। तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके पास आएगा। यहाँ पर देखो ये वेट करने के लिए बोल रहा है, वेट नाइन सेकेंड। तो देखो डाउनलोड ना हो तो ये इंटरफेस आ गया। यहाँ पर भी ये वेट करने को बोलेगा, फिर आपके बाद डाउनलोड बटन की ऑप्शन आएगी। यहाँ पर देखो ये डाउनलोड बटन अभी वर्क नहीं कर रहा, जैसे ही यहाँ पर ज़ीरो होगा ये वर्क करेगा। देखो आ गया, यहाँ पर टैप करना है तो देखो आपका कोर्स यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। बट ये ओनली एक पार्ट ही डाउनलोड होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप सेकंड पार्ट भी डाउनलोड करोगे तब क्या होगा। तो जैसे मैं सेकंड पार्ट को डाउनलोड करता हूँ तो देखो ये ऐसे दिखा रहा है, इसने यहाँ पर प्राइसिंग शो कर दी। ये आपको एक दिन में ओनली एक पार्ट ही डाउनलोड करने को बोलेगा। बट इसकी ट्रिक क्या है, सिंपली वापस आना। यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको वीपीएन यूज़ करना पड़ेगा डिफरेंटली। जैसे मैंने इंडिया से डाउनलोड किया था अभी, तो यहाँ पर मैंने वीपीएन ऑलरेडी भरा हुआ है। जैसे ये है वीपीएन, तो मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। तो आपको किसी और कंट्री के वीपीएन लगाना है। यहाँ पर ये आ गया। देन अब मैं आपको यहाँ पर टैप करके दिखाता हूँ, अब देखना आप। तो देखो ये डाउनलोड का बटन यहाँ पर वर्क कर रहा है। तो ऐसे करके आपको यहाँ से कोर्सेज डाउनलोड करने हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप एक पार्ट को एक बारी वीपीएन से डाउनलोड कर सकते हो। जैसे अभी ये वाला वीपीएन चल रहा है, अगर आपको इसके नेक्स्ट पार्ट को डाउनलोड करना है तो सिंपली इस वाले वीपीएन को बंद करके एक न्यू कंट्री का वीपीएन लगाना पड़ेगा, तब आप थर्ड पार्ट को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो इस तरह से आपको फ्री में सारे कोर्सेज का एक्सेस मिल जाएगा। ऐसी बहुत सी साइट्स है, आप गूगल पर सर्च करना, आपको बहुत से कोर्सेज मिल जाएंगे। बस यही बात आती है कि आपको यहाँ पर कंटिन्यूसली वर्क करना पड़ेगा, आपको स्किल सीखनी ही पड़ेगी। जब तक आप उस स्किल को नहीं सीखोगे तब तक आपको कोई भी काम नहीं देगा। आपको पहले लोगों के लिए फ्री में भी काम करना पड़ेगा। तो चलो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट मॉड्यूल की तरफ। तो हमारा जो नेक्स्ट मॉड्यूल है वो आता है where to get clients as an freelancer. मान लीजिए आपका इंटरेस्ट वीडियो एडिटिंग और सोशल मीडिया मार्केटिंग में है और आपको ग्राफिक डिजाइनिंग भी आती है, तब एक काम आप क्या कर सकते हो, आप यूट्यूब से भी क्लाइंट्स ले सकते हो। और मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ कि आपको इंटरनेशनल क्लाइंट्स के पीछे भागना है। आप पहले लोकल से शुरुआत कीजिए, जो आपके लोकल एरिया में जितनी भी फूड की दुकान है, जहाँ जो बड़े स्वीट शॉप्स हैं, या जिनका कोई बड़ा बिजनेस है, उनको अप्रोच करो आप डायरेक्टली कि मैं ये ये काम करता हूँ, मैं आपके लिए फ्री में इतने टाइम के लिए काम करूँगा। अगर आपको काम अच्छा लगेगा तब आप मुझे आगे रखना, वरना आप मुझे मत रखना। तो ऐसे करके आपको लोगों को अप्रोच करना पड़ेगा लोकल लेवल पर। ये तो आप वहाँ पर जाकर भी कर सकते हो। एक तो ये वे हो गया। देन सेकंड वे आता है यूट्यूब के थ्रू। जैसे यहाँ पर देखो, ये मेरा चैनल है, आप किसी भी यूट्यूब चैनल के अबाउट में जाओगे तब वहाँ पर मोस्टली लोगों ने अपनी ईमेल दी हुई होती है। ये सेकंड वे है ईमेल्स के थ्रू। जैसे देखो यहाँ से आपको मेरा ईमेल एड्रेस मिल गया, तो आप जैसे मैं यहाँ पर यूट्यूब चैनल है मेरा, तो मैं किस में इंटरेस्टेड हो सकता हूँ, जहाँ तो मुझे कोई वीडियो एडिटर चाहिए होगा, जहाँ तो मुझे कोई थंबनेल बनाने वाला चाहिए होगा, तो आप मुझे अप्रोच कर सकते हो कि मैं ऐसे ऐसे थंबनेल्स बनाता हूँ जहाँ इतने लोगों के लिए वीडियो एडिटिंग कर सकता हूँ। एक दो सैम्पल्स भी आप लगा सकते हो अपने काम के और मुझे सेंड कर सकते हो। अगर मुझे आपका काम अच्छा लगा देन मैं आपको हायर कर लूँगा। तो एक तो ये हो गया ईमेल्स के थ्रू। मैं आपको दिखाता हूँ कि लोग कैसे कर रहे हैं। मुझे मेल आई थी एक, तो जैसे देखो एक ये मेल आई थी मुझे, ये आई थी थ्री डेज अगो। जैसे आप देख सकते हो, my name is Firozpal, I create Y T thumbnails for my clients. तो इसने यहाँ पर बता दिया है, ये सब कुछ अपने बारे में बता दिया कि 99% व्यूज़, पहले बता दिया कि थंबनेल के फ़ायदे क्या होते हैं ये सब। देन उसके बाद उसने बताया कि मैं आपके लिए एक थंबनेल फ्री ऑफ कॉस्ट बताऊंगा कि अगर आपको मेरा काम अच्छा लगेगा देन आप मुझे आगे परस्यू कर सकते हो। तो उसने अपने चार्जेस बता दिए, टू फिफ्टी रुपीज़ ये ले रहा है एक थंबनेल के और अनलिमिटेड रिवीजन के। मतलब कि अगर मुझे इसका थंबनेल पसंद नहीं आता तो जब जब मैं बोलूँगा ये उसको ठीक करता रहेगा, उसके ये चार्जेस कर रहा है टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। देन इसका एक और प्लान है स्टैंडर्ड प्लान जिसको ये बोलता है, उस, उसमें ये दो थंबनेल्स देगा मुझे और अनलिमिटेड रिवीजन और थ्रू सुपर फास्ट। इसके चार्जेस इसने रखे हैं फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। तो ऐसे करके भी आप लोगों को पिच कर सकते हो। ऑब्वियसली हर कोई आपके मेल का रिप्लाई नहीं देगा, बट जिनको एक्चुअल में नीड होगी वो डेफिनेटली आपके मेल का रिप्लाई देंगे। और यहाँ पर देखो इसने सैम्पल्स भी सेंड किए हुए हैं कि किन किन लोगों के लिए इसने थंबनेल बनाए हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, देखो एक ये थंबनेल है टॉप नीट, ये बेसिकली इसने कैनवा से ही बनाया हुआ है। देखो एक ये है, ये सारे ये कैनवा से ही बना रहा है। ये है एक, ये देख सकते हो। तो ऐसे करके आपको लोगों को अप्रोच करना है ईमेल्स के थ्रू। यहाँ पर बेसिकली इसके पास काम है दिखाने के लिए, तो इसलिए ये यहाँ पर इतने चार्जेस कर रहा है। आप सिंपली लोगों को एक मेल भी कर सकते हो कि मैं आपके लिए एक वीडियो एडिटिंग या वॉइस ओवर फ्री में कर सकता हूँ। उसके बाद अगर आपको मेरा काम पसंद आएगा देन हम आगे प्राइस की बात कर सकते हैं। देन सेकंड मेथड ये हो गया। जो थर्ड मेथड है वो है गूगल के थ्रू। जैसे गूगल पर सर्च करना आप, जो भी आपकी सिटी में फेमस चीज़ होगी, जैसे स्वीट शॉप नियर मी, जैसे देखो यहाँ पर आ गया स्वीट शॉप्स नियर मी। तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको बड़ी बड़ी दुकानों को टारगेट करना है। जैसे ये है एक लैली स्वीट शॉप, तो देखो इसका पूरा निकला है। यहाँ पर कॉल की ऑप्शन भी आ रही है, सेव आस्क के क्वेश्चन, आप यहाँ पर भी मेल सेंड कर सकते हो इसको। अगर आपको कॉल करनी है तो कॉल पर भी बात कर सकते हो। तो यहाँ से भी आप क्लाइंट्स ले सकते हो। मैं आपको वही मेथड बता रहा हूँ जिसके थ्रू मैंने स्टार्टिंग की थी। स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, लोग आपको काम नहीं देंगे बिकॉज आप कम्प्लीटली बिगिनर हो। बट अगर आप सौ बंदों को अप्रोच करोगे तो उसमें से एक आधा तो एग्री करेगा फ्री में आपसे काम करवाने के लिए। और उसके बाद अगर उसको आपका काम पसंद नहीं भी आता तब भी डीमोटिवेट होने वाली कोई बात नहीं है। एटलीस्ट आपके पास ये तो बोलने को होगा कि मैंने इस बंदे के लिए काम किया था, आपके पास वो एक्सपीरियंस ही ऐड ऑन होगा। तो स्टार्टिंग करनी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है इस चीज़ में, उसका आपको ध्यान रखना होगा। ये थर्ड चीज़ होगी। फोर्थ चीज़ आती है फेसबुक के थ्रू। जैसे ये मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, यहाँ पर आप ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हो। जैसे ग्रुप्स है यहाँ पर, तो आप यहाँ पर ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हो। देखो get freelancer, freelancing, Upwork, Fiverr projects, work from home. यहाँ पर देखो जिन बंदों को एक्चुअल में नीड है, आप जैसे लोगों की need, SEO expert, DM ASAP, तो आप इनको मेल कर सकते हो, इनको डीएम कर सकते हो। अगर आप उस स्किल में अपने आप को एक्सपर्ट मानते हो तभी करना, फालतू में किसी का भी टाइम वेस्ट मत करना। बिकॉज अगर आपकी सर्विसेज अच्छी हुई तभी वो आपको आगे आगे बंदों को रिकमेंड करेगा। आपको बस एक काम पकड़ने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपने उस बंदे का एक काम अच्छे से अपना टू हंड्रेड परसेंट लगा कर दे दिया, तब आपको अपने आप ही आगे थ्रू आगे से आगे काम मिलता रहेगा। तभी जल्दबाजी मत करना इसमें, पहले अच्छे से उस स्किल को सीखना, तभी लोगों को अप्रोच करना। ये फोर्थ मेथड है फेसबुक ग्रुप्स के थ्रू। जो फिफ्थ मेथड है वो है लिंक्डइन स्पेसिस के थ्रू। लिंक्डइन से भी आपको अच्छे खासे क्लाइंट्स मिल जाएंगे। अगर आपको उस वर्क की नॉलेज है तभी अप्रोच करना आप किसी को भी, अदरवाइज ऐसे अगर आप किसी को भी अप्रोच करोगे तो हो सकता है कि वो आपको काम दे दे, बट जब आप उसका काम अच्छे से नहीं करोगे तब वो आपको दोबारा कभी काम नहीं देगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आपको पहले वो स्किल सीखनी है अच्छे से जिसमें भी आप जाना चाहते हो, तभी आप काम के लिए जाना, अदरवाइज आपको ऐसे कोई भी काम नहीं देगा। तो ये चार से पाँच ईजीएस्ट मेथड है जहाँ से आप इजीली क्लाइंट फाइंड कर सकते हो। बट स्टार्टिंग में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, बहुत से लोग आपके मैसेज का रिप्लाई भी नहीं देंगे, आपको मे बी गालियाँ भी पड़ सकती है, तो इस चीज़ के लिए प्रिपेयर रहना। बट जहाँ पर आपको एक भी काम मिल गया उसके बाद आपकी गाड़ी चलती रहेगी अगर आपने उस बंदे का काम अच्छे से कर दिया। तो इसलिए पहले स्किल सीखो, कोई भी स्किल है वो सीखो। जो लोग जॉब कर रहे हैं वो जॉब मत छोड़ना, जो लोग स्टडी कर रहे हैं वो स्टडी पर भी फोकस करो, बट साथ साथ कोई ऐसी स्किल सीखो जिसमें आप पार्ट टाइम एक डेली का एक से दो घंटा देकर भी मनी अर्न कर सकते हो। देन अब हम फर्दर मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो जो हमारा लास्ट स्टेप है वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट है, खासकर बिगिनर्स के लिए। तो इस चीज़ को अच्छे से आप लोग सुन लीजिए। जो लोग बिगिनर्स हैं उनको जल्दी बहुत रहती है किसी भी काम की। जैसे जो लोग affiliate marketing कर रहे हैं, मुझे डेली के यही यही डीएम्स आते हैं कि मुझे वन वीक हो गया काम करते हो, टू वीक हो गया, वन मंथ हो गया, मेरी सेल नहीं आ रही। तो थिंग्स को वर्क करने के लिए टाइम लगता है। ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपने कोई भी कोर्स सीख लिया और उसको विदाउट इम्प्लीमेंट किए हुए ही काम लेने चलेंगे, ऐसे आपको कोई भी काम नहीं देगा। आप पहले कोर्स को देखो, उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करो, दो से तीन लोगों के लिए फ्री में काम करो। जब आपको लगेगा कि आप उस स्किल में अब एक्सपर्ट हो गए हो, जब आपको उस स्किल के बारे में अब अच्छी खासी नॉलेज हो गई है, तभी आप लोगों को अप्रोच करना, तभी आपको काम मिलेगा, अदरवाइज आपको काम नहीं मिलेगा। ये है फर्स्ट बात। सेकंड बात आती है पेशेंस की। पेशेंस रखनी यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये कोई भी क्विक रिच स्कीम नहीं है। मैंने आपको ऐसा कुछ भी नहीं बताया कि ये करो ये करो तो आप इतने कमाने लग जाओगे। ये टोटली आप पर डिपेंड करता है। मैंने स्टार्टिंग पाँच सौ रुपीज़ से की थी, मुझे वन वीक का फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिलता था एक बंदे के लिए काम करने के लिए। अब मैं जितना अर्निंग करता हूँ वो आप सोच भी नहीं सकते हो। तो इसलिए टाइम लगता है किसी भी चीज़ को जब आप स्टार्ट करते हो तब आपको उस चीज़ के बारे में इतनी नॉलेज नहीं होती। आपको टाइम देना पड़ेगा और कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा और पेशेंटली काम करना पड़ेगा। ये बिल्कुल नहीं करना आपने कि आज मैंने हंड्रेड लोगों को डीएम किए या मेल की, उनमें से किसी का भी रिप्लाई नहीं आया और मैं डीमोटिवेटेड होकर कल मैंने किसी को भी मेल या मैसेज नहीं किया। ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करनी, आपको कंसिस्टेंटली वर्क करना है। चाहे आप कोई स्किल सीखो, चाहे लोगों को अप्रोच करो, चाहे आपको सोशल मीडिया का पेज ही ग्रो करना है, तो उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दो। चीज़ों को टाइम लगता है काम करने के लिए और आपको समझने में भी थोड़ा टाइम लग जाएगा कि चीज़ें कैसे वर्क करती है। तो आई होप आपको ये पूरा कंसेप्ट अच्छे से समझ लग गया होगा। वीडियो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है, तो इसलिए वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर आपको फिर भी किसी चीज़ में किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ रही हो, जहाँ आपको मेरे से पर्सनल कोचिंग चाहिए, तो उसके रिगार्डिंग आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके डीएम कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू गाइज, बस यही था आज की वीडियो के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।